और इसकी जानकारी इनको जो है पिछले तीन भागों में मैंने दी है। आप फर्स्ट भाग, सेकंड भाग और थर्ड भाग को देखें, आपको बेसिक कंप्यूटर की जानकारी के साथ साथ में बहुत ही आसान तरीके से सी लैंग्वेज का ज्ञान इसमें कराया जाएगा, ताकि आप एक अपने रोचक लक्ष्य तक पहुंच सकें। तो आज हम बात करते हैं, जैसे कि हमने लास्ट सेशन में आपको प्रोग्राम क्या है, कितने टाइप्स के होते हैं, ये सब चीज़ें बताई थी आपको। आज हम बात करेंगे आपके क्या हैं कंप्यूटर जगत और जो है रियल वर्ल्ड में हमारी क्या सिमिलरिटीज़ हैं, इस बारे में बात करेंगे। किस तरह से हम प्रोग्राम को हम दिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कैसे प्रोग्राम्स और एक आम ज़िंदगी जो जीता है इंसान उसमें कैसे जो है इंटरेक्ट होना है वो बताएंगे। चलो शुरू करते हैं। प्रोग्राम को हम हर रोज़ के हमारे दैनिक जीवन के कामों से ही समझ सकते हैं। जिस तरह से हमें कोई सामान्य सा काम करने के लिए <clears throat> एक निश्चित क्रम का पालन करना पड़ता है, उसी तरह से कंप्यूटर को भी हमें एक निश्चित क्रम में सूचनाएं देनी होती हैं काम कराने के लिए। किस काम के बाद क्या काम करना है ताकि एक निश्चित समाधान या मनचाहा परिणाम प्राप्त किया जा सकता है। उदाहरण के लिए माना हमें कुछ सामान खरीदने के लिए शॉपिंग मॉल या मार्केट में गए, तो हम देखो उसको एक क्रम से जाएंगे। पहले तो घर से आप निकलोगे, आप सुनिश्चित करोगे भाई आपने सामान क्या लेना है, किस शॉपिंग मॉल में जाना है, किस तरह की आपने शॉपिंग करनी है, कहाँ पे जाना है, नज़दीक है तो कैसे जाना है, दूर है तो कैसे जाना है। ये सब आप एक एक सिस्टमेटिक वे में आप करते हुए चलते हो। क्या खरीदना है, उसकी क्या उसके प्राइस होगा, उस अकॉर्डिंग टू आप जो है अपनी पॉकेट को भी मैनेज करते हो और फिर पर्टिकुलर वहाँ पे जाके एक खरीदारी करते हो, बिलिंग होती है, सब चीज़ एक सिस्टमेटिक वे में होता है। ठीक इसी तरह से लैंग्वेज या फिर प्रोग्राम बनाया जाता है, यानी कामों का एक सुव्यवस्थित समूह क्रिएट किया जाता है। उस समूह को कंप्यूटर के समझने योग्य programming Language में कोडिंग के रूप में लिखा जाता है, जिसे हम फाइल बोलते हैं। इस फाइल को प्रोग्राम की सोर्स फाइल कहते हैं। तो ये फाइल हमारे प्रोग्राम की सोर्स फाइल होती है, जिस फाइल में कंप्यूटर के समझने योग्य कोडिंग के रूप में विभिन्न स्टेप्स या इंस्ट्रक्शंस को लिखे गए होते हैं। उसी फाइल को हम कंपाइल करते हैं। सोर्स फाइल को कंपाइल करने पर एक नई फाइल बनती है, जिससे इंस्ट्रक्शन को कंप्यूटर का समझना या कंप्यूटर को समझाया जा सकता है। और ये कंपाइल्ड फाइल को एक एग्जीक्यूटेबल फाइल या EXE file कहा जाता है, क्योंकि कंपाइलिंग के बाद क्रिएट होने वाली इस नई फाइल का एक्सटेंशन डॉट EXE होता है। अब हमें जब भी वह काम करना होता है जिसके लिए हमें प्रोग्राम लिखा है या लिखना है, तो हमें सोर्स फाइल को वापस से कंपाइल करने की ज़रूरत नहीं होती है। हमें केवल उसी क्रिएट होने वाली नई एग्जीक्यूटेबल फाइल को ही रन करना होता है। इस फाइल में सीपीयू को जो कुछ करना है उसकी इंस्ट्रक्शन होती है जिन्हें सीपीयू समझ सकता है। इस प्रकार कंप्यूटर में एक प्रोग्राम क्रिएट हो जाता है या करते हैं। इस पूरे डिसीजन के आधार पर यदि हम किसी कंप्यूटर प्रोग्राम की परिभाषा देना चाहें तो यह कह सकते हैं कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस एक ऐसा सुव्यवस्थित क्रम है जिसमें कंप्यूटर द्वारा किसी समस्या का उचित समाधान प्राप्त हो सके या प्रोग्राम कहलाता है। तो ये तो थी हमारी यहाँ तक की जो कहानी है आपकी, जो है सी लैंग्वेजेस हम आपको बेसिकली जो है जीरो से लेके चल रहे हैं ताकि उन छात्र छात्राओं को थोड़ा सुविधा हो जिनका बेसिक फंडामेंटल क्लियर नहीं है। तो हिंदी में ये <clears throat> वीडियो बनाने का हमारा मेन मकसद ये है ताकि एक जीरो लेवल से वो सी लैंग्वेजेस को सीखें, ताकि बाद की प्रोग्रामिंग उनको आसान लगे लगने लगे। यही इस वीडियो का मेन मकसद है या इस वॉइस चैनल का मेन मकसद है कि किस तरह से एक आसान सी हिंदी भाषा जो हमारी मातृभाषा है, बच्चा उसमें इस प्रोग्राम को आसानी से समझ सके। बेसिकली वैसे भी देखा गया है दिस एंड that की परिभाषा में इंग्लिश मीडियम के बच्चों को भी मैं देखा है कि उनका जब तक हिंदी क्लियर नहीं होता तब तक वो चीज़ें उनको भी क्लियर नहीं होती। वो पैरेट की तरह रट जरूर लेते हैं उसको, सेंटेंस को, लेकिन उनको उसका बेसिक फंडा उसको क्लियर नहीं होता है। ये हंड्रेड परसेंट बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, एटी टू एटी फाइव परसेंट बच्चों के साथ यही प्रॉब्लम्स है। हम हिंदुस्तान में हैं और हिंदी हमारी मातृभाषा है, तो हिंदी को समझने में बहुत ही आसानी होती है, बहुत सरल है। देखा जाए तो इंग्लिश बहुत सरल भाषा है इन कंपैरिजन ऑफ हिंदी के, लेकिन फिर भी चलो इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। अब शुरू करते हैं Steps of Programming. किस तरह से आप प्रोग्राम्स शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आपका प्रोग्रामिंग डेफिनेशन, प्रोग्राम की परिभाषा। इस चरण में उस समस्या को पूरी तरह से समझना होता है जिसका प्रोग्राम बनाकर कंप्यूटर से समाधान प्राप्त करना है, यानी प्रोग्राम के द्वारा हमें क्या प्राप्त परिणाम करना है या निष्कर्ष निकालना होता है, तो हम ये हम पहले से डिसाइड करते हैं प्रोग्राम डेफिनेशन में। तो क्या परिणाम आपने प्राप्त करना है और क्या या उसका क्या रिजल्ट आपने निकालना है। तो सेकंड है हमारा प्रोग्राम डिजाइनिंग। तो किस तरह के आपने प्रोग्राम डिजाइनिंग करनी है। इस चरण में समस्या को कई भागों में बांटकर उसे बीजगणितीय एल्गोरिथम के अनुसार लिख लिया जाता है। एल्गोरिथम लिखने के लिए फ्लो चार्ट आदि को उपयोग में लिया जाता है। तो किस तरह का आपको परिणाम प्राप्त करना है ये आपका प्रोग्राम डिजाइनिंग में होता है। उसके बाद हो जाता है आपका प्रोग्राम को कोडिंग करना होता है। तो इस चरण में हम हाई लेवल भाषा के कोडों के अनुसार एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट की मदद से प्रोग्राम की कोडिंग करते हैं। और क्या होगा जब यूजर इसे उपयोग में लेगा, तो कब और कहाँ पे क्या यूजर करेगा, ये सब चीज़ हम प्रोग्राम की कोडिंग में इसी जगह पे हम फिट कर देते हैं। उसके बाद आता है हमारा प्रोग्राम execution. तो प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के लिए हमें इस चरण में हम प्रोग्राम को चलाया जाता है ताकि वो प्रोग्राम रन होके एग्जीक्यूट होके आपको जिस तरह का आपने प्रोग्राम चलाया है वो सुव्यवस्थित तरीके से चल पड़े। उसके बाद बात करते हैं हम प्रोग्राम Debugging की। प्रोग्राम जब प्रोग्राम को बनाया जाता है तब कई तरह की गलतियां रह जाती हैं, जिससे जब प्रोग्राम को चलाया जाता है तब या तो प्रोग्राम रन नहीं होता या फिर सही परिणाम प्राप्त नहीं होता। जब प्रोग्राम को कंपाइल किया जाता है तो कंपाइलर में एक डीबगर होता है जो प्रोग्राम में जिस जगह पर गलती होती है वहीं पर आकर रुक जाता है। हम वहां पर होने वाली बग को सही करके प्रोग्राम को पुनः रन करते हैं। प्रोग्राम में होने वाली गलतियों को ढूंढना वह उन्हें सही करना ही Debugging कहलाता है। तो कुल मिला के इसका निचोड़ हम देखें तो प्रोग्राम की किसी भी तरह की व्याकरण संबंधी या तर्क संबंधी गलतियों को खोजना वह उसे संशोधित करने के प्रोग्राम को सही करना आपका प्रोग्राम Debugging में होता है। आगे बात करेंगे हम Program Testing की। फिर हमारा Program Testing होता है। कई बार प्रोग्राम पूरी तरह सही रन होता है लेकिन फिर भी उसमें कोई गलती रह जाती है।
इसे तार्किक गलती कहते हैं। इस प्रकार की गलती में हमें वांछित सही परिणाम प्राप्त नहीं होता। इसे सुधारने के लिए प्रोग्राम से ऐसी समस्याओं का हल मांगा जाता है जिसका परिणाम हमें पहले से ही पता होता है। ऐसा करने से यदि प्रोग्राम में कहीं पर तार्किक कमी हो तो पता चल जाता है। इस प्रक्रिया को Program Testing कहते हैं। तो Program Testing में हम कोई भी समस्या हो उसका समाधान निकालने के लिए हमें Program Testing की मदद से हम कर सकते हैं। आगे हमारा Program डॉक्यूमेंटेशन। तो Program डॉक्यूमेंटेशन में कई बार प्रोग्राम इतने बड़े व जटिल हो जाते हैं कि कब, कहाँ और क्या होना है और कौन सा प्रोग्राम क्यों लिखा गया था इसका पता नहीं चल पाता। इस तरह की समस्याओं से बचने के लिए प्रोग्राम में कई जगहों पर ऐसी टिप्पणियां डाल दी जाती हैं जिसमें पता चल सके कि प्रोग्राम क्या है, वह प्रोग्राम किस लिए लिखा गया है, ताकि आपको पता चल सके कि मैंने कब कौन सा प्रोग्राम बनाया था। तो इसी क्रम में हमारा ये तो हुए हमारे क्रम वाइज आपके सिस्टमेटिक वे में आप किस तरह से आप प्रोग्रामिंग को अंजाम दोगे, ये कुछ टिप्स आपको दिए गए थे। तो।